हे दोस्तों, welcome to Yadnya Investment Academy और टैक्स थर्सडे में आपका स्वागत है। आज का हमारा विषय है HUF. वैसे HUF काफ़ी बड़ा कंसेप्ट है, पर हम उसको दो तीन सेशन में कवर करने का ट्राई करेंगे। हमारा HUF का जो कंसेप्ट है ये तीन कंसेप्ट पे फ्लो करेगा। एक what is HUF, दूसरा होगा कि भाई HUF का कॉर्पस कैसे जनरेट करना है, और थर्ड होगा कि भाई HUF में इनकम कैसे जनरेट होगा और उसका टैक्सेशन कैसे होगा। तो पहला समझते हैं दोस्तों कि भाई HUF होता क्या है। वैसे एज इस नेम सजेस्ट कि भाई HUF is Hindu undivided family, मतलब ये एक जॉइंट फैमिली है जो कि हिंदू, अ, हिंदू रिलीजियस रिलीजन में जो जॉइंट फैमिली होती है उसका ये एक सेपरेट एंटिटी है। तो उस, इसलिए इसको एक अलग स्टेटस दिया गया है HUF के नाम से कि भाई hindu undivided family HUF। तो इसमें कौन-कौन कवर होता है? इसमें क्या सिर्फ हिंदू कवर होते हैं? तो नहीं, इसमें बुद्धिस्ट, जैन, सिख और हिंदूज, ये सभी लोग इसमें कवर होते हैं। हिंदू होते हैं, बुद्धिस्ट होते हैं, जैन होते हैं और सिख होते हैं। तो ये चारों रिलीजन वाले लोग HUF के अंडर में कवर होते हैं। अब HUF लॉ है क्या? क्या कोई कोडिफाइड लॉ है? तो नहीं। HUF लॉ जो है ये कस्टमरी लॉ है, मतलब ये, अ, जो कस्टम, कस्टम्स चले आ रहे हैं उसके बेसिस पे ये लॉ क्रिएट हुआ है, मतलब ये बाय डिफॉल्ट क्रिएटेड लॉ है, बट इसको सपोर्ट में हिंदू लॉ इसको सपोर्ट करता है। तो हिंदू लॉ के बेसिस पे, अ, इसके बहुत सारी चीज़ें, अ, हिंदू लॉ डिफाइन करता है, बहुत सारी चीज़ें को, अ, चीज़ें हिंदू लॉ के अंडर में डिफाइन होती हैं। तो इसके बाद दोस्तों हम देखते हैं कि भाई HUF का काम क्या होता है, यूज क्या होता है HUF का। तो HUF का वैसे तो मेन यूज होता है सक्सेशन प्लानिंग में, पर ये मेन यूज अभी के लिए तो साइडलाइन हो गया है, अभी सिर्फ टैक्स पर्पस के लिए ही इसको यूज करते हैं। वैसे सक्सेशन प्लानिंग होता क्या है इस पर भी हम अलग से वीडियो लेके आने वाले हैं, बट एक इन शॉर्ट अगर बताना चाहें तो सक्सेशन प्लानिंग मतलब जो भी असेट्स है या बिजनेस है ये सक्सेसर के पास एकदम इजी वे में पहुंचाना। मतलब जो भी मेरे प्रॉपर्टीज है, बिजनेस है, असेट्स है, इसके लिए मेरे जो, अ, चिल्ड्रंस है या बच्चे जो हैं ये झगड़ा नहीं करें, ये एकदम स्मूथर वे में, स्मूथर वे में उन तक पहुंचे और आगे से आगे वो अनडिवाइडेड वे में चलता रहे। तो ये जनरल में अभी के लेवल पे बड़े-बड़े कॉर्पोरेट्स जो करते हैं, जैसे टाटा ने किया हुआ है, तो ये प्राइवेट ट्रस्ट के अंडर में किया हुआ है। उसी का ये एक टूल जो है, ये टूल था HUF, पर उसको आज उस वे में बहुत कम देखा जाता है। आज तो मेनली टैक्सेशन पर्पस के लिए ही उसको देखा जाता है। तो हमारा भी डिस्कशन जो होगा ये mainly taxation point of view से ही होगा, सक्सेशन प्लानिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से ये कम रहेगा। सक्सेशन प्लानिंग में इसमें कोई भी बिजनेस अगर हम HUF में रन करते हैं तो HUF में ये बिजनेस कंटिन्यूअसली इंडेफिनिट पीरियड तक चल सकता है। उसके अंदर जो भी मेंबर्स होंगे HUF के, वो वहां पर एज एन एम्प्लॉय काम करते हैं, उनको उनके आ, काम का रेम्यूनरेशन मिलता है और बिजनेस को कोई भी क्लेम नहीं कर सकता कि भाई nobody is going to say कि भाई दिस इज माय बिजनेस। तो इस वे से ये चार जनरेशन तक ये बिजनेस अनडिस्प्यूटेडली कंटिन्यूअसली चल सकता है, तो इसमें कोई भी डिस्टर्बेंस आता नहीं है। तो आगे देखते हैं दोस्तों कि भाई HUF जो होता है, HUF अभी जो हम देखते हैं वो सिर्फ मेनली tax planning के लिए देखते हैं। तो HUF में टैक्स का क्या बेनिफिट होता है? तो टैक्सेशन में जैसे इंडिविजुअल के लिए, जैसे इंडिविजुअल के लिए टैक्स स्लैब्स होते हैं, टू एंड हाफ लैक्स तक एग्जाम्प्ट होता है, उसके बाद टेन, फाइव परसेंट होता है, उसके बाद ट्वेंटी परसेंट होता है, उसके बाद थर्टी परसेंट होता है। फिर डिडक्शंस होते हैं, चैप्टर सिक्स के डिडक्शन होते हैं जिसमें एटीसी, मेडिक्लेम, एनपीएस, ये सारी चीजें जो कवर होती है। तो ये सारे बेनिफिट्स जो होते हैं इक्वली, इक्वली HUF के लिए भी मिलते हैं। मतलब अगर एक इंडिविजुअल है और उसकी HUF भी है तो वो दो जगह पर ये ढाई ढाई लाख का क्लेम कर सकता है, दो जगह पर डेढ़ डेढ़ लाख का बेसिक, डेढ़ डेढ़ लाख का एटीसी का डिडक्शन ले सकता है, फिफ्टी फिफ्टी थाउजेंड का दोनों जगह पर एनपीएस का क्लेम कर सकता है, मेडिक्लेम का दोनों जगह पे क्लेम कर सकता है। ऐसे सारे बेनिफिट्स जो होते हैं जो इंडिविजुअल को अवेलेबल होते हैं वो सारे HUF को अवेलेबल होते हैं। इसीलिए जनरली HUF को फॉर्म किया जाता है। अब जितना हम सिंपल वे में बोल रहे हैं कि भाई HUF को फॉर्म किया जाता है और दो अलग-अलग जगह पे उसका बेनिफिट मिलता है, तो वो उतना स्ट्रेट नहीं होता है, उतना सिंपल नहीं होता है, क्योंकि उसके अंडर में तीन चीजें मेन इंपॉर्टेंट होती हैं। एक तो HUF क्रिएशन, दूसरा होता है उसके अंडर में कॉर्पस जनरेशन, और तीसरा होता है इनकम जनरेशन। HUF क्रिएशन तो ये होता है बाय डिफॉल्ट, मतलब इसको जो गवर्न करते हैं लॉ, इसको दो लॉ गवर्न करते हैं। वैसे जैसे हमने पहले बताया कि भाई ये कोई कोडिफाइड लॉ नहीं है, पर इसको गवर्न करने वाले जो दो लॉ हैं वो है हिंदू लॉ और income tax एक्ट। इनकम हम देख रहे हैं इसलिए income tax एक्ट है, और बाय डिफॉल्ट हिंदू लॉ है क्योंकि आ, हिंदू फैमिली है इसीलिए। तो हिंदू लॉ के अंडर में HUF जो है, HUF on the day of marriage, मतलब जब किसी की शादी हो जाती है, मतलब मेल मेंबर की, तो उसी दिन उसका HUF फॉर्म हो जाता है। But, but income tax act के हिसाब से, income tax के हिसाब से HUF जब फॉर्म होता है जब कोई किड होता है, मतलब कोई बच्चा होता है। तो जब तक कि कोई बच्चा नहीं रहता है, लड़का हो या लड़की हो, 2005 के पहले सिर्फ लड़का हो तो ही HUF फॉर्म होता था। 2005 के बाद जब लॉ में अमेंडमेंट आई तो उसके बाद में लड़की भी हो तो भी HUF फॉर्म हो सकता है। तो इसीलिए कि भाई हिंदू लॉ के हिसाब से तो on the day of marriage भी HUF एग्जिस्टेंस में आ जाता है। income tax एक्ट ये बोलता है कि भाई कम से कम दो कोपार्सनर्स चाहिए। income tax एक्ट के अंडर में उसको ट्रीट करने के लिए दो कोपार्सनर्स चाहिए, और दो कोपार्सनर्स कब रहेंगे? जब कोई एक बच्चा रहेगा, क्योंकि एक तो मेल मेंबर जिसकी HUF है वो रहेगा। लाइक अगर मेरा एग्जांपल लूं तो मैं HUF में हूं तो मेरे HUF में मैं एक करता हूं, मतलब मैं एक कोपार्सनर हूं और मेरा बच्चा जो होगा लड़का या लड़की वो एक कोपार्सनर रहेगा। मेरी वाइफ जो होगी she will not be coparcener, she will be member of HUF। तो वो मेंबर है पर कोपार्सनर नहीं है। अब इसके अंदर में कुछ जजमेंट्स है। अब क्योंकि ये कोडिफाइड लॉ नहीं है तो ये डिस्क्रिप्शन के लिए मतलब इंटरप्रिटेशन के लिए ओपन है, तो इसमें कुछ कुछ जजमेंट है जिसमें income tax के अंडर भी विथ मैरिज, मतलब सिर्फ मैरिज हो गया तो on the day of marriage also HUF, अ, को रिकग्निशन दे दिया है। बट, बट स्ट्रिक्ट सेंस में अगर हम बोलें तो जब तक के दो कोपार्सनर नहीं रहेंगे तब तक ने हम, तब तक हमने HUF फॉर्म करने का मतलब HUF को, अ, एज अ टैक्स एंटिटी करके ट्रीट नहीं करना चाहिए, ये हमारा सजेशन है। बाकी तो दोनों तरफ के, अ, जजमेंट्स अवेलेबल है, जहां पर डिनाई भी किया गया है कि भाई on the day of marriage HUF form हुआ है तो उसको डिनाई कर दिया, उसको स्क्रैप कर दिया, और ये बताया गया कि, अ, जब बच्चा होगा तभी HUF फॉर्म होगा। And on the other hand also the judgments are there कि भाई वहां पर उन्होंने बताया कि भाई on the day of marriage your, uh, HUF is, uh, legally in existence. पर हमने सेफर साइड का कॉल देखना चाहिए, बच्चा होने तक HUF ना ट्रीट करे income tax के अंडर तो बेटर वे है। तो ये हो गया, अ, दोस्तों कि भाई HUF कैसे फॉर्म होता है। दूसरा होता है कि भाई कॉर्पस क्रिएशन HUF के अंदर। उसके पहले दोस्तों क्या HUF, क्या HUF कोई प्रॉपर्टी होल्ड कर सकता है? तो हाँ, डेफिनेटली HUF प्रॉपर्टी को होल्ड कर सकता है, इमूवेबल हो या मूवेबल हो। मतलब मैं वहां पर घर रख सकता हूं, मैं वहां पर लैंड रख सकता हूं, मैं वहां पर लैंड परचेस करके उसमें स्कीम भी बना सकता हूं, ये हो सकता है। क्या उसमें कोई बिजनेस रन हो सकता है? तो डेफिनेटली रन हो सकता है। मैं वहां पे शॉप रन कर सकता हूं, मैं वहां पे कंपनी जैसे हर कोई एक्टिविटी में वहां पे कंसल्टेंसी फर्म रन कर सकता हूं, कंस्ट्रक्शन का बिजनेस रन कर सकता हूं। तो मैं जनरल में कोई भी बिजनेस HUF के अंडर में रन कर सकता हूं और कोई भी प्रॉपर्टी HUF के अंडर में होल्ड कर सकता हूं। तो मुझे HUF it is like an, uh, a separate legal entity, ये एक सेपरेट लीगल एंटिटी है, लाइक जैसे प्राइवेट लिमिटेड कंपनी है, पार्टनरशिप फर्म है, प्रोप्राइटरशिप फर्म है, उसमें मैं जो जो भी चीजें करता हूं वैसे ही यहां पर मैं सारी चीजें कर सकता हूं। बस एक है कि भाई HUF में मैं प्रोफेशनल, मतलब, अ, एज अ, प्रोफेशनल मैं नहीं रह सकता हूं, लाइक डॉक्टर, तो HUF डॉक्टर नहीं बन सकता है, एक इंडिविजुअल बन सकता है। पर क्या हॉस्पिटल HUF के अंडर आ सकता है? तो डेफिनेटली आ सकता है। Hospital can be under HUF और वहां पर वो डॉक्टर्स को हायर कर सकता है। तो मतलब यहां पर HUF के अंडर में हॉस्पिटल बन सकता है, मेडिकल स्टोर बन सकता है। तो जो भी चीजें प्राइवेट लिमिटेड में और पार्टनरशिप फर्म में और एलएलपी में हो सकती है वो लगभग चीजें, अ, HUF में भी हो सकती है। तो यहां पर हो गया कि भाई HUF क्या-क्या रन कर सकता है। फिर हमको कॉर्पस के लिए जनरल में ये बोला जाता है कि भाई एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी है मेरे पास, तो मतलब मेरी HUF है, वो प्रॉपर्टी को मैं HUF में डाल देता हूं। इसके ऊपर क्योंकि एज हमने बोला कि भाई कोडिफाइड लॉ नहीं है तो इंटरप्रिटेशन ओपन था, तो यहां पर जजमेंट्स है सुप्रीम कोर्ट के काफी कि भाई जब तक के जब तक के कोई भी एंसिस्ट्रल प्रॉपर्टी HUF के नाम से बाय विल नहीं आई है तो हर कोई एंसिस्ट्रल प्रॉपर्टी को हम HUF की प्रॉपर्टी बोल के ट्रीट नहीं कर सकते। बहुत सारे HUF को उन्होंने सिंस इंसेप्शन क्वैश कर दिया है, मतलब उसको डिनाई कर दिया है, क्योंकि सिर्फ एंसिस्ट्रल प्रॉपर्टी होना इज नॉट क्रिएशन, मतलब वो कोई HUF क्रिएट करने के लिए रीजन नहीं हुआ और या फिर वो उसका कॉर्पस होना जरूरी नहीं है। तो हमारे पास में HUF के लिए जो पैसा चाहिए या कॉर्पस चाहिए तो इट्स नॉट ऑलवेज नेसेसरी कि मेरे पास एंसिस्ट्रल प्रॉपर्टी है मतलब मेरी HUF के लिए कॉर्पस हो गया या फंड्स हो गए। तो हमने वो ध्यान रखना चाहिए कि एंसिस्ट्रल प्रॉपर्टी बाय विल आनी चाहिए, नहीं तो, नहीं तो हम उसमें कॉर्पस क्रिएट कर सकते हैं। अब कॉर्पस कैसे क्रिएट हो सकता है, HUF के लिए कैपिटल कैसे बन सकता है, तो एक तो HUF को गिफ्ट मिल सकता है, पहली बात तो वो किसी से भी गिफ्ट ले सकता है। डेफिनेटली gifting प्रोविजन अप्लीकेबल होने वाले हैं, गिफ्ट के मतलब टैक्सेशन के प्रोविजन अप्लीकेबल हो गए। अबव फिफ्टी थाउजेंड का अगर गिफ्ट मिलेगा तो वो टैक्सेशन में आएगा, फिफ्टी थाउजेंड के अबव साल भर में अगर गिफ्ट आएगा तो। अब अगर मैं समझ लेता हूं कि भाई दो ढाई लाख का गिफ्ट आ गया, टैक्सेशन में भी आ गया, तो भी टैक्स कितना आना है ढाई लाख तक? जीरो आना है, अगर दूसरा कोई इनकम है नहीं तो। तो मैंने अगर ढाई लाख तक का कोई गिफ्ट ले लिया है HUF में तो भी मुझे जीरो टैक्स आना है, क्योंकि ढाई लाख तक का बेसिक एग्जम्पशन है। उसके ऊपर, उसके ऊपर अगर मैंने कोई ई एल एस एस कर लिए है, टैक्स सेविंग म्यूचुअल फंड में लिए है, या कोई पॉलिसी ले ली है, या टैक्स सेविंग के कोई चीजें की है, तो वन एंड हाफ लैक्स तक का मुझे वो भी एग्जम्पशन है। तो मतलब अगर मैं चार लाख तक का भी गिफ्ट लेता हूं तो भी वो एग्जम्प्ट है, चार लाख तक का भी गिफ्ट, क्योंकि वन एंड हाफ लैक्स का मुझे basic exemption, sorry one and half lakh का मुझे एटीसी का डिडक्शन भी मिलेगा, प्लस बेसिक एग्जम्पशन, दोनों मिलके मेरा हो गया चार लाख तक का। तो ये एक वे हो गया कॉर्पस क्रिएशन का। दूसरा है कि भाई जो HUF के सारे को पार्टनर्स हैं, जो भी मेंबर्स हैं, वो सारे लोग मिलकर कैपिटल कंट्रीब्यूट कर सकते हैं HUF के लिए। <coughs> जैसे हम अगर कोई पार्टनरशिप फर्म या प्राइवेट लिमिटेड बना रहे हैं तो उसके पास कोई कॉर्पस होता है क्या? नहीं होता है। तो वहां पर क्या करते हैं कि भाई सभी पार्टनर्स मिलके उसमें कॉर्पस जमा करते हैं। वैसे ही HUF में, HUF में कॉर्पस कैसे क्रिएट होगा कि भाई सारे मेंबर्स मिलके उसमें कंट्रीब्यूट कर सकते हैं, एज एन कैपिटल उसमें ला सकते हैं। तीसरा तो HUF लोन भी ले सकता है। अगर मुझे वहां पे कोई बिजनेस करना है तो मैंने सारे मेंबर्स से कुछ लोन ले लिया, लोन लेने के बाद में उसी फंड से मैंने कोई बिजनेस स्टार्ट किया। वो बिजनेस कौन रन करेगा? उसके मेंबर्स। वो किसी को भी हायर कर सकता है, किसी को भी एम्प्लॉय कर सकता है, कि कोई भी एम्प्लॉयमेंट में वो एम्प्लॉयमेंट में लोगों को रख सकता है। सारे जो भी टैक्स कंप्लायंसेस हैं वो सारे HUF को इक्वली एप्लीकेबल होते हैं। HUF का पैन कार्ड सेपरेटली होता है। HUF अगर रन होता है तो अगर उसके एम्प्लॉइज ट्वेंटी लैक्स, ट्वेंटी के अबव जाते हैं तो उनको पीएफ, ईएसआई भी नंबर कंपलसरी होता है। अगर एम्प्लॉइज है तो वहां पर उनका पीटी डिडक्ट करना होता है 200 पर मंथ का और वो गवर्नमेंट को भरना भी होता है। Income tax return file करना होता है। अगर ऑडिट में है हम तो हमको टीडीएस भी डिडक्ट करना होता है और टीडीएस रिटर्न भी फाइल करना होता है। जैसे एक इंडिविजुअल को HUF को इंडिविजुअल को कंपनी को जैसे जैसे टैक्स कंप्लायंसेस अप्लीकेबल होते हैं वैसे वैसे सारे HUF को भी होते हैं वो वो लिमिट हिट होने के बाद। जीएसटी भी एप्लीकेबल होगा अगर मैं 40 लैक्स का लिमिट एक्सीड करता हूँ गुड्स के लिए और 20 लैक्स का सर्विस के लिए अगर एक्सीड करता हूँ तो वहां पर जीएसटी भी अप्लीकेबल होगा। HUF हर कोई चीज कर सकती है, हर कोई बिजनेस कर सकता है, प्रोवाइडेड उन्होंने वो सारे कंप्लायंसेस किए रहने चाहिए। अब आगे हमारा टॉपिक रहेगा दोस्तों कि भाई वहां पर इनकम जनरेट कैसे होता है और उसके ऊपर कौन-कौन सी चीज़ों का हमको HUF फॉर्म करते समय या HUF रन करते समय कौन-कौन सी चीज़ों का ध्यान रखना होता है, वो हम अगले वीडियो में देखेंगे। होप दोस्तों आपका ये, आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो लाइक और शेयर करना मत भूलिए। Thank you दोस्तों।